अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। तो आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं? आज हम पढ़ने जा रहे हैं बेसिक
बेसिक
नहीं। <laughs> Basic geometry. तो बताएगा स्पेलिंग ज्योमेट्री की?
G E
spelling क्या होती है?
G O M E T R Y F Y Y Y Y
M M E hmm
T R
T R Y.
Y
देखते हैं सही बताइए कि नहीं बताइए, ये पता लग जाएगा। कैसे पता लगेगा? यहाँ गए और गूगल बाबा से पूछते हैं जाके।
Google Baba.
<laughs> Google translate पे चले जाते हैं। इस पे हाँ हाँ यहाँ पे लिखते हैं B A S I C basic G E O
Google गलत बताते हैं। Basic M E
M E T M E T R Y geometry.
बाबा सनी क्या पूछने के मतलब Spelling पूछने के लिए सब करता है।
और यहाँ कर देते हैं हिंदी।
हाँ।
Basic
Basic geometry.
Geometry और
geometry ज्योमेट्री
बुनियादी ज्यामिति।
<laughs> चलें, यानी स्पेलिंग ठीक बताई आप लोगों ने। चलिए
गलत बताइए।
चलिए अब हम इसमें बहुत सारी चीज़ें पढ़ेंगे, हैं, बेसिक बेसिक, ये बहुत ही हमें काम आने वाली हैं। जी अभी अभी थोड़ी देर में, थोड़ी देर में।
सर्कल के अंदर क्या क्या आता है?
सबसे पहले point, P O I N T, point क्या होता है? केवल एक छोटा सा डॉट दिख रहा है, ये ये दिखाई दिया है तो बहुत बड़ा हो जाएगा ना ये डॉट। हम्म ठीक है, थोड़ा सा बड़ा कर दे दिखाने के लिए, है?
हाँ, अब दिख रहा है।
जैसे पेंसिल की टिप लगा दिया आपने। point, point की कोई लेंथ होती है? कोई लेंथ नहीं होती है, हैं? point की एक पोजीशन होती है। इसको ए point भी बोल सकते हैं, बी point भी बोल सकते हैं, कुछ भी नाम दे सकते हैं इसका। हम्म? इसका कुछ भी नाम दे सकते हैं, ए दे सकते हैं, बी दे सकते हैं, सी दे सकते हैं, किसी का नाम जेड दे दिया, कुछ भी point दे सकते हैं। हम्म? हाँ। इसकी कोई लेंथ नहीं होती है।
दूसरा होता है line segment. क्या होता है? L I N E line segment, S E G M E N T, line segment. Line जो segment है इसकी लेंथ क्या होती है? फिक्स्ड होती है। हम्म, कहीं से शुरू होगी कहीं पे खत्म होगी। जैसे यहाँ पर इस point से इसको मान लेते हैं ए point, यहाँ से ये चली लाइन और ये यहाँ पे खत्म हो गई है। तो ये क्या हो गया? ये लाइन नहीं कहलाई, क्या कहलाएगा? ये line segment कहलाएगा, यानी लाइन का कोई हिस्सा, टुकड़ा है। तो इसकी लेंथ क्या फिक्स्ड है, यहाँ से केवल यहीं तक ही होगी। हम्म? जैसे आपके पास स्केल होता है, स्केल पे लिखा होता है two centimetre, three centimetre, four centimetre, तो ये कितने सेंटीमीटर की लाइन होगी? ऐसे ऑब्जर्व करना तो मुश्किल है। हम्म, कितने की होगी?
मैंने बड़ी बनाई है।
हाँ ठीक है, तो बरीरा ने बना ली। हम्म, तो यहाँ पर इसको हम कैसे लिखते हैं? इसको हम लिख सकते हैं, segment को कैसे मान लेते हैं? इसको हम कहते हैं जैसे ए बी और ये डैश, इसका मतलब क्या हो गया? segment. यानी इस लाइन को हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं किसके अंदर? मैथ के अंदर। ए बी डैश का मतलब है ये segment है। हम्म, अच्छा, अब तीसरी चीज आती है line, L I N E line. Line की कोई लेंथ नहीं होती है, हैं? वो लेफ्ट में भी जा सकती है, राइट में भी जा सकती है, हैं? वो आपके पास टॉप भी जा सकती है, बॉटम भी जा सकती है। तो ये नीचे ऊपर नीचे भी तो हो सकती है लाइन, वर्टिकल लाइन भी हो सकती है, हॉरिजॉन्टल भी हो सकती है।
वाटर मतलब
तो ये एक लाइन बनाई है हमने, तो ये लाइन जो है इधर ये एरो बना दिया। अब ये इधर कितनी भी बड़ी जा सकती है आगे, ठीक है ना, डैश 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 डैश, ऐसे ये एरो बना दिया, ये लाइन कितनी भी बड़ी जा सकती है। बट इसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या करते हैं, इसके ऊपर मार्किंग कर देते हैं point की, कि भाई यहाँ पर लेट से ये ए point है, इस लाइन के ऊपर ये बी point है, और ये लाइन आगे तक जा रही है, आगे तक जा रही है, बोर्ड भी खत्म हो गया हमारा, आगे तक जा रही है। हम्म, तो इसको हम कैसे लिखते हैं? ए बी और इसके ऊपर लगा दिया जाता है ऐसे करके एरो, तो इसका मतलब हम लाइन की बात कर रहे हैं। ए बी लिख के दोनों एरो लगा देंगे तो इसका मतलब लाइन की बात हो रही है। हम्म, और अगर ए बी लिखने के बाद केवल ये माइनस का साइन या डैश डाल दिया गया तो ये segment की बात हो रही है। तो segment फिक्स्ड है, यानी यहाँ से लेके केवल यहीं तक है, कहाँ से कहाँ तक है? केवल यहाँ से यहाँ तक ही है, ये फिक्स्ड है, बट लाइन कितनी भी बड़ी हो सकती है।
क्या हुआ, रोटी नहीं खाई आज, नखून खाए जा रहे हैं। एक चौथी चीज क्या होती है, वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, R A Y ray, R A Y ray. Ray में क्या होता है, एक point फिक्स्ड होता है, हम्म, लाइन में कोई point फिक्स्ड नहीं है, किधर भी जा सकती है left to right, but line को रिप्रेजेंट करने के लिए हम ए बी point लाइन के ऊपर ले लेते हैं। ये point है ऑन the line के ऊपर, हम्म, तो जो रे है उसका एक point फिक्स होगा, let's see ये ए है, हम्म, और ये ऐसे जा रही है, तो ये इस डायरेक्शन में रे कैसे भी जा सकती है, आगे आगे भी बढ़ सकती है, ठीक है ना। तो ये क्या है, रे है, ठीक। इसका वन point फिक्स्ड होता है, इसका क्या होता है, वन point फिक्स्ड होता है, और segment में दोनों point फिक्स होते हैं, ये भी, ये स्टार्ट और ये एंड point, ठीक। यहाँ तक क्लियर हो गया सबका, सबका नोट हो गया?
नहीं हो गया हो गया हो गया।
किसका नोट नहीं हुआ?
सबका हुआ है सबका हो गया। हो गया। मेरा भी हो गया।
हो गया, अच्छा अच्छा। अब पढ़ते हैं इंटरसेक्टिंग लाइन क्या होती है। इसको मिटा दें, हो गया। हम्म, हम्म, कहाँ से आवाज आ रही है? अच्छा, आपके कान तो बहुत तेज है। Intersecting, I N T E R S E C T I N G, intersecting lines. तो लाइन तो हमने पढ़ लिया, लाइन का ना स्टार्ट होता है ना एंड होता है, वो कहीं पे भी जा सकती है, उसकी लेंथ जो है कुछ भी हो सकती है, फिक्स नहीं होती है। तो इंटरसेक्टिंग लाइंस कब होंगी? जब दो लाइन कम से कम है, मिनिमम टू लाइंस एक दूसरे को किसी point पे क्या करती हूँ, कट करती हूँ। जैसे एक लाइन हमने ये बना दी, ठीक, ये लाइन आगे जा सकती है, इसका नाम रख दिया एल वन लाइन। कौन सी line?
L one B B line.
L one, line one, Line one. और एक लाइन हमने और बनाई यहां से ऐसे करके, इसका नाम क्या लिखा? एल टू यानी लाइन नंबर टू। अब ये दोनों लाइन कट कहाँ पे हो रही हैं? दिखाई दे रहा कहीं मिल रही दोनों लाइनें?
नहीं हाँ।
कहाँ पे? यहाँ पर यहाँ पर।
बीच में।
तो इसको मान लेते हैं ये कौन सा point है? पी। क्या मान लेते हैं? पी। ठीक, इसको क्या मान लेते हैं? पी। ये पी क्या कहलाता है? इस पी को बोलते हैं, पी को बोलते हैं point of, point of I N T R intersection, point of in. देखो बरीरा को सब कुछ याद है, इसको पहले से मैथ आता है। ये पी क्या कहलाता है? Point of intersection.
अब ये यूसुफ को उधर बैठा बाबा सारा
कोई बात नहीं, क्लास में कभी हँसते भी रहना चाहिए, नहीं तो फिर बोरियत होगी ना क्लास में। हाँ अच्छा, तो ये जो लाइन है देखें, इस पे बोर्ड पे देखें तो सारे बच्चे, ये जो लाइन है ऐसे भी हो सकती है, मान लो ऐसे एक लाइन बनी और एक लाइन ऐसे बन गई, तो ये भी क्या कहलाएँगी?
तो क्रॉस है।
हाँ, तो ये ये भी तो आप जब कभी भी दो लाइनें क्रॉस हो जाएँ कहीं पर भी, चाहे बीच में हो जाए कहीं पर, तो ये भी क्या हो गया, ये भी इस point पे क्या हो गई, इंटरसेक्ट हो गई। तो ऐसा नहीं है इसका नाम पी होगा, इसका नाम क्यू भी रख सकते हैं, इसका नाम बरीरा भी रख सकते हैं, बी बी भी रख सकते हैं, बी फॉर बरीरा है, कुछ भी point दे सकते हैं। हम्म तो इंटरसेक्टिंग का मतलब हो गया कम से कम दो लाइन होनी चाहिए और वो एक दूसरे को कट करती हो, ठीक है। तो क्या हो जाएगी, इंटरसेक्टिंग लाइन हो जाएँगी आपके पास ये। अब देखते हैं पैरेलल लाइन क्या होती है। नोट हो गया सबका? गुड।
अब फिर वो भी तो करती है कॉल मुझे तो ब्रेक देगी पाँच मिनट तो ब्रेक देगी थोड़ा सा।
अभी ब्रेक कैसे, अभी तो पाँच मिनट तो पड़ा है हम लोगों ने,
अरे बस तो पाँच मिनट तो ब्रेक हंसने के लिए।
अभी देंगे थोड़ी देर में। अच्छा अभी देंगे हंसने के लिए, हंसने के लिए भी देंगे, रुक जाइए, अभी हंसने के लिए भी देंगे थोड़ी देर में point. चलिए, पैरेलल की स्पेलिंग क्या होती है?
P A
A R A double L E L, parallel lines, parallel lines. तो पैरेलल लाइन कैसे होती है? जैसे कि एक लाइन बनाई, अब ये लाइन जो है आगे ऐसे जा रही है, बिल्कुल स्ट्रेट, ये इधर जा रही है, और एक लाइन और बनाई, इसको मान लिया ये एल वन लाइन है, और एक लाइन नीचे बनाई, तो अगर बोर्ड पर देखें सारे बच्चे, अगर हम इसको आगे बढ़ाते रहें तो क्या ये दोनों लाइनें मिलेंगी कहीं जाके? ये मिल सकती हैं?
हाँ। नहीं।
ये कहीं मिल सकती हैं?
नहीं।
नहीं, पैरेलल लाइनें कभी भी नहीं मिल सकती हैं। पैरेलल लाइनें कभी नहीं मिल सकती हैं। और इनके बीच का जो डिस्टेंस रहता है, ये वाला, हम्म, देखिए इधर देखें, ये वाला जो डिस्टेंस है और ये वाली जो दूरी है, हैं, डिस्टेंस मान ले दूरी है, दूरी कैसे लिखते हैं?
D O R I S T A
distance की स्पेलिंग क्या होती है? distance, इसको कैसे लिखते हैं हिंदी में? दा पे बड़े ऊ की मात्रा दू, रा पे बड़ी की मात्रा री, दूरी। इनकी जो दूरी होनी चाहिए क्या होनी चाहिए?
एक किलोमीटर।
बराबर होनी चाहिए, हैं जी, ये ये भी बराबर होनी चाहिए।
अगर मैंने के लिए एक किलोमीटर।
हाँ, कोई दिक्कत नहीं है। अगर दोनों लाइन के बीच में अगर एक किलोमीटर की दूरी है तो इधर भी एक किलोमीटर ही होना चाहिए, इधर भी एक किलोमीटर होना चाहिए। हम्म,
मेरी लाइन में एक जगह ज़्यादा बढ़ गया मेरी
तो फिर लाइनें मिल जाएंगी कहीं ना कहीं जाके। पैरेलल लाइन तो पैरेलल ही होंगी। जैसे आपके पास ही देख रहे हैं, कंप्यूटर देख रहे हैं यहाँ पे, तो कंप्यूटर का ऊपर वाला जो लाइन है ये वाला और नीचे वाला, अगर लाइन यहाँ से खींचें तो लाइन जाके मिलेगी कहीं जाके? मिलेगी कहीं जाके? कहीं नहीं मिलेगी। ये जो पिलर दिखाई दे रहा है, ये क्लास, ये ये क्लास में पिलर दिखाई दे रहा है, एक लाइन इधर एक इधर, ये जाके मिलेगी कहीं जाके?
वही ना गिर गई।
सीधी जाएंगे सारी की सारी। हम्म, तो ये क्या हो गई? पैरेलल लाइन। तो पैरेलल लाइन कहीं नहीं मिलती है। लेकिन उससे पहले क्या पढ़ा था हमने? इंटरसेक्टिंग लाइन। जैसे अगर ये ए, एक लाइन ऐसे हो, एक लाइन ऐसे हो और एक लाइन ऐसे हो, तो ये कहीं जाके आगे जाके मिल सकती है। क्योंकि अगर हम इसको बढ़ाते चले जाएं तो कहाँ कहीं जाके
नहीं मिलेगी।
ये मिल जाएंगे। देखिए जाके अगर हम यहाँ पे इसको आगे एक्सटेंड करते रहें, इस लाइन को, इस लाइन को ऐसे ही एक्सटेंड कर दें आगे, ठीक है, और इसको ऐसे एक्सटेंड करते हैं तो मिल गई जाके, ठीक है ना।
हाँ। पर अगर हम लोग ऐसे करें एक लाइन सीधी रखें और दूसरी लाइन थोड़ी टेढ़ी।
हाँ, कैसी भी रखें, एक लाइन आपने देखी, एक लाइन आपने इसको मिटा दें यहाँ से, देखिए एक, एक, देखिए एक, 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 एक लाइन यहाँ पे मान लीजिए, एक लाइन आपने सीधी रखी है बिल्कुल, ठीक है, और एक लाइन आपने ऐसे टेढ़ी कर दी।
नहीं हम मिटा दीजिए। हाँ मिटा दीजिए। हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
तो अगर हम इसको एक्सटेंड करेंगे तो ये तो ऐसे करके एक्सटेंड होगी, यहाँ से करके।
इस साइड से एक्सटेंड करने क्या कर
लाइन, लाइन तो हर जगह से एक्सटेंड हो सकती है ना। लाइन का क्या मतलब है? वो हर जगह से एक्सटेंड होगी ना, वो इधर भी एक्सटेंड हो, हो सकती है लाइन यहाँ से, और ये लाइन यहाँ से भी एक्सटेंड हो सकती है।
और अगर ये लाइन
तो अगर, अगर हम इस वाली लाइन को यहाँ से आगे एक्सटेंड करें तो हम देखते हैं यहाँ के मिल गई यहाँ पे, यानी ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हो जाएगा। फिर दो पैरेलल लाइन्स होंगी तभी नहीं मिलेंगी, ठीक है ना। क्लियर है यहाँ तक?
अब एक चीज और पढ़ेंगे,
करने जाएँगे।
नहीं अभी नमाज पढ़ने जाएँगे सर्किल के बाद।
सर क्या?
हम्म, ये नोट हो गया, ठीक है, इसका नोट नहीं हुआ।
हो गया। नहीं। हो गया।
अब्दुल्ला नोट हो गया भाई। अच्छा, अब हम चलते हैं, नहीं सर्किल पे नहीं चल रहे अभी, कहीं और चल रहा है।
सर्कल। अब angle पे तो हमने देखा ही है अब
नहीं, उसको रिकॉर्ड नहीं किया था इसलिए उसको भी रिकॉर्ड कर देते हैं ताकि दूसरे बच्चों को भी इसका फायदा हो सके। हम्म,
ठीक है, परीक्षा पे कल जो है बहुत बुरी बात करी थी जब लोग कर चुके थे।
चलिए ठीक है, चलिए अब यहाँ, यहाँ पर ध्यान से सुनिए, यहाँ पर एक point है कोई दिख रहा है सबको? इस point को मान लीजिए कि ये point क्या है, ओ है।
ओ
हाँ, कुछ भी point हो सकता है।
पी पी पी
यहाँ से,
अपने फेवरेट नाम ही
यहाँ से हमने क्या बनाई, एक ray. ये क्या बनाई, ray. ठीक है, तो इस ray का कुछ नाम दे दिया हमने, यहाँ पे एक point लिख दिया है, यहाँ पे एक point डाल दिया बी, चले बी लिख दिया।
के लिख दीजिए।
तो ये ओ बी क्या है, ओ बी क्या है,
ओ
ओ और बी क्या है ये?
ओ ओ बी ओ
आप लोग फिर जब शोर कर रहे हैं तो फिर क्या कुछ तो सिंसियर रहे ना क्लास में। ओ बी क्या बोलेंगे, लाइन है, ray है, segment है, क्या है, क्या बताया था अभी, क्यों ray है, what is reason?
अरे ये एक एंड point
ए, एक एंड point फिक्स्ड है और एक फिक्स नहीं है, आगे जा सकता है।
हाँ हाँ
तो अगर इसी point से यानी ओ point से एक और ray बना दी जाए, इसका क्या नाम रखें बताइए?
के के
इसका नाम रख दिया फॉर एग्जांपल यहाँ पे के रख दिया, एक ही रखा जाएगा।
के और आई
तो एक हमारे पास कौन सी ray है, ओ बी।
ओ बी
एक ray कौन सी है, ओ बी, एक ray ये है, ठीक।
ओ बी
और दूसरी ray कौन सी है, ओ के, ओ के, दो ray हैं।
के
ये दोनों ray किस point पे मिल रही हैं जाके,
ओ के ओ के
कौन से point पे मिल रही हैं, कौन से कॉमन point पे मिल रही हैं,
वर्टेक्स
कौन सा, कौन सा point है,
लास्ट point point
ओ के और ओ बी कौन से पॉइंट्स पे मिल रही हैं,
लास्ट point
ओ के ऊपर। ओ बी और ओ के ये दोनों एक कौन से point मिल रही हैं, ओ के ऊपर। तो जो ये कॉमन point है इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, vertex.
vertex
V E R T E X, क्या बोलते हैं, vertex.
vertex
और ये जो ओ बी ये वाली ray थी और ये जो ओ के ये वाली ray थी, इन दोनों रे को क्या बोलते हैं हम? आर्म। क्या बोलते हैं?
R
A R M arm. क्या बोलते हैं? A R M arm. और आर्म को हम साइड भी बोल देते हैं। इसको हम क्या बोल सकते हैं? साइड भी बोल देते हैं। और इसको हम क्या बोलते हैं? साइड भी बोलते हैं। तो जब कभी भी दो रे किसी कॉमन point पे मिलती हैं, उस कॉमन point का नाम क्या होता है? वर्टेक्स। क्या होता है? वर्टेक्स। और जो रे है ओ के और ओ बी, इनको क्या बोलते हैं? आर्म बोलते हैं या साइड बोलते हैं। बात समझ में आ गई? अच्छा, अब जब किसी एक point पर से दो रे आपके पास होती हैं, ओ बी हो, ओ ए, ओ के हो, कुछ भी हो, तो यहाँ पे क्या बनता है? एक angle बनता है। यहाँ पर क्या बनता है? एक angle.
angle
ये कहलाता है angle, A N G L E. क्या कहलाता है?
angle
angle कहलाता है। यहाँ तक क्लियर हो गया? ठीक है। अच्छा, अब ध्यान से सुने, बहुत जरूरी है, आगे काम आएगा। ध्यान से सुने। यहाँ पर मैंने एक point लगाया, इसका नाम क्या है? पी। ये जो point है ये इस दोनों रे के अंदर है या बाहर है?
बाहर है
ये जो पी point लगाया है ये इन रे के अंदर है या बाहर है? ये रे जा रही है आगे, ये इसके अंदर है या बाहर है? पी point
अंदर
बाहर है, अंदर है।
अंदर है
तो ये अगर हम देखें यहाँ पे, इधर देखें, ये मैंने शेड कर दिया, ये ये क्या आ रहा है? इसके अंदर आ रहा है। ये क्या आ रहा है? अंदर आ रहा है। तो इसको क्या बोलेंगे? पी को क्या बोलेंगे? पी का नाम क्या होगा? Interior point.
Interior point
N I N T E R I O R, interior, interior point. क्या बोलेंगे इसको?
interior point
Interior point. I N T E R I O R, interior point. क्या बोलेंगे? Interior point. ठीक है। अच्छा, अब एक एक चीज और, अगर हम ऐसा करते हैं कि यहाँ पे एक point बनाते हैं, कहाँ बनाते हैं? यहाँ हमने point बनाया, यहाँ पे एक ये point बनाया, लेट से एम।
मैं भी लिखूँगी।
चलिए ठीक है। तो ये ये जो एम point है, ये इस रे के अंदर है या बाहर है?
बाहर।
ये बाहर है। तो इसका हमने शेड कर दिया दूसरा, है ऐसे शेड कर दिया दूसरा समझने के लिए। तो इस point को क्या बोलेंगे? ये exterior point है। क्या बोलेंगे?
Exterior point.
ये exterior point है। E X T E R I O R, exterior point. तो जो point अंदर होता है दोनों रे के, वो क्या कहलाता है? Interior point. पी जो है अंदर है, interior point, और ये जो बाहर होता है वो exterior point. जैसे आपने क्या किया, एक टॉफी मुंह में रख ली, मुंह खोल के, हैं, ये आपने अपना मुंह खोला, ठीक है, आपने मुंह बोला और इसके अंदर एक टॉफी रख दी, तो क्या हो गया?
को interior point बोलते
इंटीरियर।
Interior point
और एक टॉफी किसी के हाथ में,
तो उसको बोलेंगे।
एक्सटीरियर, बाहर है, हैं? अगर टॉफी हाथ में तो क्या बोल रहे हैं? एक्सटीरियर। और मुंह खोल के टॉफी अंदर रख दी तो इंटीरियर, हम्म, अंदर चली गई। हम्म, तो आज के लिए इतना ही काफी है।
Thank you.